दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे अजमान टी टेन मैच के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा स्ट्राइकर्स वर्सेस ट्रांसपोर्ट के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर होने वाले हैं जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन भी करवा देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में कौन सा बैट्समैन कब बैटिंग करेगा, कौन सा बॉलर कब बॉलिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊँगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आप सभी को हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगी। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही कराए, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से जुड़ना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री मिली हुई है small league head to head में। भाई ये फ्री एंट्री आपको भी मिल सकती है, कैसे मिलेगी तो सिंपली आपको कुछ नहीं करना। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप Choic11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो Choic11 ऐप आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको Choic11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और Choic11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। अगर आप ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको Choic11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए लिंक पे क्लिक करिए और Choic11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर जरूर वेरीफाई कर लीजिएगा। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो यार यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों आपको पता है हमेशा हर वीडियो में मैं आपको हर प्लेयर के बारे में डिटेल के साथ एक एक चीज़ बताता हूँ, तो एक छोटा सपोर्ट आप कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके। उम्मीद करता हूँ जितने भी भाई इस वीडियो को देख रहे होंगे आप सभी ने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। बात करें अगर हमारी फैंटेसी की टीम की, तो विकेट कीपर में सबसे पहले दाऊद का आपके पास ऑप्शन होने वाला है, जो कि आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट रन में इन्होंने तेरह रन करे थे, उससे पहले अगर मैं बात करूं दोस्तों सत्ताईस रन करे, फिर छः रन करे, छः रन करे और तीन रन करे। तो रिसेंट की पाँच इनिंग्स अगर आप देखोगे तो इतना अच्छा फॉर्म नहीं है, लेकिन अगर आप टोटल अगर ओवरऑल देखोगे टी टेन में इनका रिकॉर्ड तो अच्छा रहा है, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ। दोस्तों इस मैच के लिए जो आपके लिए एक ट्रम्प प्लेयर होने वाले वो कामरान आटा होने वाले, ओपन करेंगे, प्लस ये विकेट कीपर है, कैचेस वगैरह पकड़ के दे सकते हो। हार्ड हिटर बैट्समैन है, अगर चल गए तो बड़ी पारी खेल के दे सकते हैं। रिसेंट के बारे में बात करूँ, तीन रन करे, छः रन इन्होंने करे, फिर बारह रन करे दोस्तों, बाईस रन इन्होंने करे और तैंतालीस रन करे।
सिलेक्शन ना के बराबर है, लेकिन मैं इनको अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ और इनके ऊपर एक रिस्क लेने वाला हूँ दोस्तों। वहीं अगर यहाँ से किसी और के बारे में बात करें, तरीक का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, पच्चीस रन करे, उससे पहले इन्होंने चौंतीस चौंतीस रन करे, फिर चार रन करे, एक रन करे और सात रन करे, ये इनका परफॉर्मेंस है दोस्तों। यार नंबर पाँच में भी बैटिंग करेंगे, इसलिए मैं इनको ड्रॉप कर रहा हूँ। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करेगी तो मैं लेने की सोचूंगा, वो अपडेट आपको टेलीग्राम पे कर दूंगा। दो मेरे अभी के लिए विकेट कीपर रहने वाले। बैटिंग में अगर बात करूँ, अफरीदी लास्ट मैच खेले नहीं थे दोस्तों। एक खान का आपके पास ऑप्शन है, अमजद खान नंबर चार पे खेलेंगे। रिसेंट के बारे में बात करूँ, लास्ट में थर्टी नाइन रन करे, उससे पहले थर्टी वन करे, फिर छः रन इन्होंने करे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ पैंतीस रन करे और तैंतीस रन करे। परफॉर्मेंस देखोगे अच्छा रहा है, आप लेके चल सकते हो। फिलहाल मैं इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ। यहाँ पे जो आपके लिए एक और अच्छे ऑप्शन होने वाले, शाकिब खान आपके पास एक मस्त ऑप्शन हो जाते हैं। नंबर तीन वन डाउन बैटिंग करेंगे। लास्ट रन में इकतीस रन करे, उससे पहले छत्तीस रन इन्होंने करे, फिर अगर मैं बात करूँ दोस्तों तिरपन रन करे और चालीस रन करे और सात रन करे। रिसेंट की पाँच इनिंग्स देखोगे अच्छी परफॉर्मेंस रही है, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। खलील को यहाँ पे काफ़ी लोगों ने ले रखा है सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा, लेकिन इनका बैटिंग ऑर्डर नंबर छः पे रहने वाला है। और रिसेंट के बारे में बात करूँ, ग्यारह रन करे, चौबीस रन करे, फिर दो रन करे, फिर अगर मैं बात करूँ चौंतीस रन करे और बारह रन करे। अब यार नंबर छः पे बैटिंग ऑर्डर रहने वाला है जो टी टेन में काफ़ी नीचे हो जाता है, इसलिए मैं इनको ड्रॉप करके चल रहा हूँ। एक मेरे अभी के लिए यहाँ से बैट्समैन रहने वाले हैं। ऑलराउंडर के बारे में अगर मैं बात करूँ, अमीन का आपके पास ऑप्शन होने वाला है दोस्तों, आप इनको अपनी टीम में लेके चल सकते हो, आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन इस मैच में साबित हो सकते हैं। अमीन आपको नंबर चार पर बैटिंग करके देते हैं। लास्ट मैच के बारे में बात करूँ, जीरो रन करे, उससे पहले उन्नीस रन इन्होंने करे, फिर नौ रन इन्होंने करे, सत्ताईस रन करे और तैंतीस रन करे, ये इनका परफॉर्मेंस है। वहीं लास्ट पाँच में से दो मैचेस में बॉलिंग करवाते हुए तीन विकेट निकाले, तो शायद बॉलिंग भी डाल दे, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके जा रहा हूँ। अल्तफ के बारे में अगर मैं बात करूँ, डेथ ओवर में बॉलिंग करेंगे। लास्ट मैच में तो बॉलिंग नहीं करवाई थी क्योंकि जो है काफ़ी कम ओवर्स में ही मैच हो गया था, लेकिन इस मैच में आपको डेथ ओवर में बॉलिंग कर, करवाते हुए नजर आने वाले दोस्तों, आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। अरशद के बारे में बात करूँ, सेवेंटी फाइव परसेंट इनका सिलेक्शन है, बैटिंग ऑर्डर तो आपको नीचे नजर आने वाला है। बॉलिंग से बात करूँ, लास्ट में एक विकेट निकाला, उससे पहले जीरो विकेट निकाले और फिर दो विकेट निकाले। बीच में दो मैचेस में बॉलिंग नहीं करी थी, थोड़ा सा मुझे इनका डाउट लगता है कि इनके ओवर वगैरह कट सकते हैं, इसलिए मैं इनको अभी के लिए ड्रॉप करके चल रहा हूँ। आर जमान आपके लिए एक ट्रम्प प्लेयर हो सकते हैं दोस्तों इस मैच के बारे में, जो कि आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। लास्ट मैच में इन्होंने सात रन करे, उससे पहले अगर मैं बात करूँ बीस रन करे, फिर एक रन करे, दो रन करे और अट्ठारह रन करे। लास्ट पाँच में से तीन मैचेस में बॉलिंग करवाई है, विकेट इनको नहीं मिल पाया है, लेकिन मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ क्योंकि टी टेन में ओपनर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। वहीं दोस्तों ग्रैंडली खेल रहे हो तो अवान को कैप्टन वाइस कैप्टन आप जरूर करिएगा। नंबर तीन आपको बैटिंग करेंगे प्लस ये बॉलिंग करते हैं। लास्ट मैच में बारह रन इन्होंने करे, उससे पहले एक रन करे, फिर दस रन इन्होंने करे, चौंतीस रन करे और सोलह रन करे। वहीं लास्ट पाँच में से चार मैचेस में बॉलिंग करवाते हुए एक विकेट निकाले। फिलहाल मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। वहीं यहाँ पे एक और आपके लिए रौनक पनौली, एक और अच्छे ऑप्शन ओपन करते हुए नजर आएंगे। रिसेंट के बारे में बात करूँ, तेईस रन इन्होंने करे, उससे पहले सात रन करे, फिर चार रन इन्होंने करे, तीस रन करे और तैंतालीस रन करे।
एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको अपनी टीम में लेके चल रहा हूँ। पाँच मेरे फिलहाल के लिए ऑलराउंडर रहने वाले। बॉलिंग के बारे में अगर मैं बात करूँ, एस बूटा का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अब इनके बारे में अगर मैं बात करूँ, लास्ट मैच में इन्होंने एक विकेट निकाला था, उससे पहले अगर मैं बात करूँ फिर एक विकेट निकाला, फिर दो विकेट निकाला और एक विकेट निकाला। रिसेंट के चार मैचेस लगातार विकेट निकालते हुए आ रहे, इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। वहीं शाह का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। शाह के बारे में अगर मैं बात करूँ, लास्ट मैच में तीन विकेट निकाले दोस्तों, उससे पहले जीरो विकेट निकाले। टी टेन में ओवरऑल रिकॉर्ड देखोगे ठीक ठाक रहा है, इसलिए मैं इनको लेके चल रहा हूँ। वहीं दोस्तों केशवानी का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। अब इनके बारे में रिसेंट के पाँच मैचेस के बारे में बात करूँ तो चार विकेट इन्होंने निकाले। सेकंड इनिंग्स में एक अच्छे ऑप्शन हो जाते हैं, अगर इनकी टीम पहले बैटिंग करती है तो आप इनको ज़रूर रख के चलिए। यहाँ से उल्ला के बारे में अगर मैं बात करूँ, इरफान उल्ला लास्ट मैच में एक विकेट निकाले थे, उससे पहले जीरो विकेट, फिर इन्होंने तीन विकेट निकाले, फिर जीरो विकेट और दो विकेट ट्राई कर सकते हो। वहीं किसी और के बारे में बात करूँ, खलीक का आपके पास ऑप्शन होने वाला है। रिसेंट के बारे में बात करूँ, लास्ट पाँच मैचेस के बारे में चार विकेट इन्होंने निकाले। मुबीन अली आपके पास ऑप्शन होने वाले, लास्ट अगर मैं बात करूँ पाँच मैचेस में तो चार विकेट इन्होंने निकाले। फिलहाल के लिए अगर मैं बात करूँ, इरफान उल्ला को रख रहा हूँ, तीन मेरे अभी के लिए बॉलर रहने वाले। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में अगर मैं बात करूँ, जिनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो दोस्तों, ऑलराउंडर में अगर आप किसी के साथ जाना चाहते हो, रौनक पनोली एक अच्छा आपके पास ऑप्शन हो जाते और जमान को आप कर सकते हैं। वहीं अगर यहाँ से मैं बात करूँ दोस्तों, बैटिंग से आप किसी के साथ जाना चाहते तो एस खान को लेके चल सकते हैं। फिलहाल एस खान मेरे वाइस कैप्टन रहेंगे और अवान मेरे कैप्टन रहने वाले हैं। टीम के प्रीव्यू के बारे में बात करें, फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हैं। आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। दोस्तों अगर आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, दस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री चाहिए small league head to head में, तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप Choic11 ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो Choic11 ऐप आपको बीस हज़ार रुपये की फ्री एंट्री देता है small league head to head में। तो बस आपको Choic11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और Choic11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। अगर आप लॉस में चल रहे हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके पूरा लॉस कवर कर सकते हो। ऑलरेडी प्रॉफिट में हो तो फ्री में बीस हज़ार विन करके और भी ज़्यादा प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन सबसे पहले आपको Choic11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। लिंक इसी वीडियो के नीचे आपको कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। जल्दी से आइए, लिंक पे क्लिक करिए और Choic11 ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लीजिए। दोस्तों डाउनलोड करने और रजिस्टर करने के बाद अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर जरूर वेरीफाई कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं मैच टाइम टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।